नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आज हम वो देशी नुस्खे लाए हैं जिसके सहारे आप अपने फेस को चमकीला, गोरा और ग्लोइंग बना सकते हैं दोस्तों। इसके साथ साथ अगर आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर हो सकती है, झाइयाँ मिट सकती हैं, चेहरे की टैनिंग ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। इसके लिए ज़रूरी सामग्री जो है, सबसे पहला हम दो विधियाँ बताएंगे दोस्तों। पहली विधि आपको बताते हैं नमक और शहद के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, इसकी मात्रा कितनी होगी ये ध्यान रख लीजिए। नमक एक बट्टा दो चम्मच या इससे थोड़ी कम, नमक कम ही रखना है, नहीं तो आपके चेहरे पर रेसेस पड़ सकते हैं। और शहद एक चम्मच, इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो अपने फेस पर अप्लाई कर दीजिए दोस्तों। हल्के हल्के हाथों से चेहरे पर, पूरे चेहरे पर लगा दीजिए। आधे घंटे तक इसको सूखने दीजिए। जब ये पूर्णतः सूख जाए तो हल्के गुनगुने पानी से इसको धो लीजिए और अगर गर्मियों के दिन हो तो नॉर्मल पानी से फेस को धो लीजिए, अच्छे से क्लीन कर लीजिए दोस्तों। आपका चेहरा खिला खिला, स्किन ग्लोइंग हो जाएगी दोस्तों। इसके साथ पिंपल्स की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। कम से कम इस नुस्खे को 10 दिन तक ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके बाद दूसरा नुस्खा होगा दोस्तों नमक और दही के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, सेम वही नमक एक बटा दो चम्मच यानी कि आधा चम्मच और दही एक चम्मच। नमक ज़्यादा नहीं लेना है, हम पहले भी आपको बता चुके हैं दोस्तों। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए दही को और नमक को। उसमें आप अगर चाहें तो थोड़ा नींबू भी मिला सकते हैं, और चाहने से नहीं, अगर आपकी त्वचा आपको पता है कि ऑयली है तब खास करके उसमें नींबू मिला लीजिए, कुछ एक बूंदें नींबू की मिला लीजिए, वो आपकी ऑयली त्वचा के लिए वरदान की तरह साबित होगा दोस्तों। आपकी त्वचा ग्लोइंग और हेल्दी हो जाएगी अगर आप इसे हल्के हाथों से फेस पे अप्लाई करते हैं, पूर्णतः सूखने देते हैं। जब यह सूख जाए पूर्णतः तब इसको आप धो लेते हैं, जैसे मैंने बताया वैसे क्लींजिंग कर लेते हैं। इससे क्या होता है कि नींबू फेस के जो पोन्स होते हैं यानी कि जो रोम छिद्र होते हैं उनको खोल देता है, जिनसे कि हमारी स्किन को हेल्दी ऑक्सीजन जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं वो मिल जाती हैं। पसीना बाहर निकल जाता है तो पसीने के माध्यम से गंदगी भी बाहर निकल जाती है बॉडी की, और हम स्वस्थ और चमकीले फेस वाले बने रहते हैं दोस्तों। टैनिंग दूर हो जाती है। तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों ऐसी ही कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।